Hello and welcome everybody. This is the second part of the 2021 का पेपर जो अपन आरओ और एआरओ का सॉल्व कर रहे थे। अगेन फिर से मैं बता देता हूं, ये पेपर आपको नॉलेज बढ़ाने के लिए नहीं है, बट बहुत बार क्या होता है, अपनी एग्जिस्टिंग नॉलेज से अपन ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को कैसे एग्जाम में अटेम्प्ट कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस उसमें ऐसे हमें बहुत ज़्यादा मार्क्स कंट्रीब्यूट करते हैं जो 5 टू 20 मार्क्स के बीच में वेरिएशन ला देता है हमसे बाकी के कंपैरिजन में। तो हम लोग एलिमिनेशन स्ट्रैटेजी को, इसके अलावा अपनी प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज को यूज करके आधा पेपर सॉल्व कर चुके थे। इसी का सेकेंड पार्ट है ये वीडियो। तो स्टार्ट करते हैं अपन जो नेक्स्ट क्वेश्चंस हैं। Which of the following is not correctly matched? कौन सा फॉरेन ट्रैवलर है और वो कौन से ईयर्स में आया है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। फाहीन, अब फाहीन अपन ने देखा था चंद्रगुप्त के पीरियड में आया था, ये अपन ऑलरेडी जानते हैं गुप्ता पीरियड में, ये मैंने आपको बताया था। ह्यून सैंग हर्षा के पीरियड में आया था, आई सिंह हर्षा के पीरियड में आया था, और अल मसौदी जो है अरब के ट्रैवलर थे जो 900 के आसपास जब फॉरेन इन्वेडर्स इन्वेड कर रहे थे तब आए थे। तो इस तरीके से आइडिया है। बट अब आप इस क्वेश्चन को देखोगे और डेट्स देखोगे तो ये एक बहुत ही पर्टिकुलर डेट्स हैं, क्योंकि नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछा जाता है उनमें एक रफ डेट्स मेंशन रहती है, एग्जैक्ट डेट्स आइडिया नहीं रहती है। तो this make it a very very difficult category of question. ध्यान रखिएगा, ऑप्शन से डिसाइड होता है कि वो क्वेश्चन आसान कैटेगरी का है या डिफिकल्ट कैटेगरी का है, बिकॉज जितनी भी डेट्स लिखी गई हैं ये बहुत ही माइन्यूटली आसपास लिखी गई हैं, इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। यदि आपको एग्जैक्ट डेट्स याद हैं तो अटेंड करिए, वरना इस टाइप के क्वेश्चन को कभी भी अटेम्प्ट मत करिए एग्जाम में, आपको हमेशा ही धोखा मिलेगा, नेगेटिव मार्किंग मिलेगी if you are not sure. जैसे इस क्वेश्चन का मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं, यहां पर आई सिंह जो आया था इसी समय आया था हर्षा के पीरियड में, बट ये 679 की जगह एग्जैक्ट डेट थी 671 एडी से लेकर वो 695 तक यहां पे थे। तो इतनी माइन्यूट डेट एग्जाम के प्रेशर में याद करना डिफिकल्ट रहता है। इसी वजह से आई वुड एडवाइस, यदि डेट्स आप बहुत ज्यादा वेरी नहीं करते हैं, बिल्कुल टू द पॉइंट है, तो ऐसे क्वेश्चन को प्लीज छोड़ दीजिए यदि आपको डेट्स नहीं पता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, which of the following was declared as his successor by Guru Nanak. अब this is also a difficult category question. क्यों डिफिकल्ट कैटेगरी क्वेश्चन है? क्योंकि जो गुरु नानक के सक्सेसर थे, मैं खुद एक पंजाबी हूं तो मैं जानता हूं गुरु नानक के सक्सेसर थे वो गुरु अंगद थे। ये बहुत कॉमन है, ये मैक्सिमम लोगों को पता होगा। बट गुरु अंगद का दूसरा नाम क्या है वो इस क्वेश्चन में इनडायरेक्टली पूछ रहा है, वो मैक्सिमम लोगों को नहीं पता होगा। बिकॉज uh, मैंने प्लेस अटेंड किए थे तो मुझे पता था, but I know this is a difficult question, उन्हें लहना भी कहते थे। तो इस क्वेश्चन को भी छोड़ देना ज्यादा बेटर है for all of you who do not know. Next अपन बात करते हैं match list one with list two.
वॉर दिया गया है और उसके ईयर्स दे रखे हैं। सेकेंड एंग्लो मैसूर वार। अब this is a very very easy question, क्योंकि कुछ पता हो ना हो डेट्स आपको जरूर पता होना चाहिए। सारे के सारे मैसूर वार अपन ने किया है, जिसमें में से जो सेकंड मैसूर वार था वो 1780 से 84 के बीच में आता है। और यदि अपन देखें सेकंड एंग्लो मराठा वॉर 20 समय का ब्रेक, 20 साल का ब्रेक मिला था फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर के बाद, और उसके बाद 1803 से 1805 के बीच में हुआ था। लेटेस्ट से अपन को और नहीं पता है तो क्या ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा? वन का ऑप्शन है बी और थ्री का ऑप्शन है ए, तो क्या किसी में सी का ऑप्शन ए आ रहा है? दिस वन एंड वन का ऑप्शन टू। तो केवल और केवल एक ऑप्शन इससे टिक हो रहा है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ दो क्वेश्चन की नॉलेज से, दो ऑप्शन की नॉलेज से ये क्वेश्चन तो बन जाता। हालांकि मैं आपको बताऊं, ये जो एंग्लो अफगान वार है सेकंड वाला, ये भी हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। लिटन के समय में था, 1878 के आसपास ये वॉर फॉट हुआ था, जब लिटन ने बहुत सारे इंडियंस को अफगान वॉर के लिए भेज दिया था। तो ये पता होना चाहिए, बट एक दो नहीं पता है तो भी ये क्वेश्चन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, which of the following cities in India has the lowest percentage of slum population 2011 census के हिसाब से। इस क्वेश्चन को देखेंगे तो ऑप्शन देखिए, अहमदाबाद, जयपुर, लखनऊ, बेंगलुरु। एक बात आप समझ लीजिए, जितनी बड़ी सिटी होती है नॉर्मली इंडिया में उतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता है, पॉपुलेशन बढ़ती है, तो सिटी के बढ़ने से स्लम की जो पॉपुलेशन है बढ़ती है, ये एक जनरल रूल पाया जाता है। और इसको आप देख सकते हो, कभी भी बड़े शहरों के आसपास जाओगे तो रेलवे स्टेशन के पास से एक स्लम दिखने लगता है। तो डेफिनेटली कुछ भी हो जाए, बेंगलुरु तो आंसर नहीं होगा जिसमें लोवेस्ट स्लम होगा, तो आंसर हो सकता है ये तीनों में से कोई एक। अब ये जो तीनों सिटीज हैं ये क्या है, कहीं ना कहीं मेजर सिटीज हैं अपने स्टेट्स की, तो ये तीनों में से कोई भी हो सकता है। अब क्या किसी तरीके से अपन और एलिमिनेट कर सकते हैं? तो यहां पर डिफिकल्ट है एलिमिनेशन। यदि आपको कुछ एग्जैक्ट स्ट्रैटेजी पता है, कुछ एग्जैक्ट फिगर, तो अटेम्प्ट कीजिए, वरना इसे क्वेश्चन को तीन में से एक में यदि कोई नहीं पता है तो छोड़ दीजिए। इसका आंसर वैसे है अहमदाबाद। अहमदाबाद की क्यों है? क्योंकि यहां पर एक बहुत ही यूनिक फीचर एग्जिस्ट किया है, जो सिटी की सब प्लानिंग हो चुकी है। अभी उस पर नहीं जाते, टाइम ज्यादा वेस्ट होगा, एग्जाम का समय है। नेक्स्ट है, as per SDG index and dashboard 2020 published by NITI Aayog, which one of the following was not among the top five states? यानी कि एसडीजी परफॉर्मेंस इंडेक्स में कौन सा टॉप फाइव स्टेट्स में नहीं है। अब ध्यान रखिएगा, ऑप्शन गुजरात, आंध्रा, गोवा, तमिलनाडु। ध्यान रखिएगा, जो सबसे ज्यादा प्रोग्रेसिव स्टेट है तमिलनाडु है, उसके बाद गोवा एक अच्छा स्टेट रहता है, गुजरात एक अच्छा स्टेट रहता है। तो नॉर्मली ये सारे स्टेट जो हैं अच्छे मैट्रिक्स पे हैं। तो यदि इसी लॉजिक से मैं इस क्वेश्चन को एग्जाम में अटेम्प्ट करता तो मैं क्या करता कि गुजरात तो होना चाहिए, गोवा और तमिलनाडु भी होना चाहिए, मैं आंध्र प्रदेश को मार देता। बट एक्चुअली यदि देखा जाए तो आंध्र प्रदेश ज्यादा बेटर फेयर करता है, गुजरात टॉप फाइव में फेयर नहीं करता है। क्यों मैंने इस क्वेश्चन को बताया कि जो टेक्निक्स मैं बता रहा हूं जरूरी नहीं है वो आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे, कई बार वो बैकफायर भी कर जाता है, आपको उल्टा भी पड़ जाता है। तो आपको दिमाग लगा के सही तरीके से एलिमिनेट करना है, और यदि किसी क्वेश्चन का बिल्कुल भी आइडिया नहीं रहे तो उसमें कोई भी अंधाधुनी बिना सोचे समझे रैशनल लगा के उसको जबरदस्ती अटेम्प्ट ना करिए, वो बहुत ज्यादा नेगेटिव मार्किंग में चले जाएगा, जैसे इस क्वेश्चन में हो जाता। सो, समझ के करिए, यदि कुछ आता है उससे रिलेटेड तभी उसमें दिमाग लगाइए। नेक्स्ट अपन जाते हैं, Kashi Lalima is a variety of which of the following crops. Again this is a extremely factual question, पता है तो मार्क कीजिए, नहीं पता है तो मत करिए। ये जो है एक्चुअली एक लेडी फिंगर की वैरायटी है, जो लाल कलर की भिंडी होती है, लाल कलर की उखरा होती है, उसके नाम से ये फेमस है। ये वैरायटी 1995 से डिस्कवर्ड है, बनारस में पाई जाती है। क्यों किया गया, क्यों ये क्वेश्चन आया, I have no idea about it. क्यों, क्या ये न्यूज में था उस समय, I am not very sure, मुझे नहीं मिली न्यूज। तो this is kind of a surprise question, या अचानक से जो बाउंसर बॉल दी जाती है आपको, उसे इस तरीके से मान सकते हैं, इसमें ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। Which of the following is considered a hotspot of biodiversity? Again a very very easy question. Hotspot क्या होता है? जहां पर बायोडाइवर्सिटी है ज्यादा होती है, यानी कि फ्लोरा एंड फौना जो होता है वो ज्यादा होती है। और दूसरा जो क्राइटेरिया होता है कि जो भी स्पीसीज हैं वो एक बड़ी मात्रा में एंडेंजर्ड हैं। ये दो क्राइटेरिया के बेसिस में डिफाइन किया गया है। और इंडिया में जो है वेस्टर्न घाट्स, सुंदालैंड, अंडमान एंड निकोबार और ईस्टर्न हिमालयास, ये सब जो है इस कैटेगरी में आते हैं। वेस्टर्न घाट्स है, ध्यान रखिएगा, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है the chief source of hydrogen sulphide pollutant is, कौन सा सोर्स है सबसे बड़ा, ये आपको पता होना चाहिए। ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल में नॉर्मली जो क्या यूज होता है, पेट्रोलियम। पेट्रोलियम में सल्फर कंटेंट बहुत ज्यादा कम होता है, तो ऑटोमोबाइल से तो नहीं होता है। सिमिलरली ऑयल रिफाइनरीज में भी नहीं होता है। थर्मल पावर प्लांट में इंडिया का जो कोल होता है उसमें सल्फर का कंटेंट बहुत ज्यादा होता है कंपेयर टू अदर कोल्स, ये अपन ने ज्योग्राफी में पढ़ा था। तो इंडिया का जो कोल है सल्फर डाइऑक्साइड ज्यादा रिलीज करता है, बट हाइड्रोजन सल्फाइड नहीं रिलीज करता। हाइड्रोजन सल्फाइड वेजिटेबल और एनिमल मैटर के डीके होने से ही होता है। तो ए, बी और सी तो आप एलिमिनेट कर सकते हो, डी आपको पता होना चाहिए एसओ2 रिलीज होगा।
एक ही ऑप्शन बचता है ए, जिसे आप मार्क कर सकते हो। नेक्स्ट आता है in 1993 which of the following languages was not included in the eighth schedule. Eighth schedule के बारे में अपन ने डेप्थ में बात किया है, 22 लैंग्वेजेस हैं, आपको पता होना चाहिए था ये। अब बहुत बार क्या हो रहा है कि एग्जैक्ट डेट हम लोगों को याद नहीं रहती है, तो ये बिल्कुल ऐसा प्रॉब्लमेटिक है और ऐसे क्वेश्चन आपके लिए डिफिकल्ट हो सकते हैं एग्जाम में। But as far as this question is concerned, ये एक गलत क्वेश्चन था, यूपीपीएससी ने इसे वापस से आ, हटा दिया था, क्योंकि ये सारी की सारी जो लैंग्वेजेस हैं मोस्टली ट्राइबल लैंग्वेजेस है। 1992 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया था और सारी की सारी लैंग्वेजेस को इनकॉर्पोरेट कर लिया था। तो 1993 में सारी की सारी लैंग्वेजेस जो थी एट्थ शेड्यूल में मौजूद थी, तो इस क्वेश्चन को रिजेक्ट कर दिया था, तो अपन छोड़ देते हैं। नेक्स्ट आते हैं match list one and list two and select the correct answer. फिर से आपको मैच करना है फाइव ईयर प्लान और अप्लाइड ग्रोथ मॉडल। अब ये एक मॉडल जो है, एक नाम जो है आपको हर क्लास में हर लोग कराते हैं, वो है सेकेंड फाइव ईयर प्लान में कौन सा मॉडल होता है, और वो है महालनोबिस मॉडल। ये तो सबको पता होता है, ये इलेवेंथ क्लास की इकोनॉमी बुक में भी लिखी गई है। तो और आपको पता हो ना हो, सेकंड का फोर्थ होगा, ये तो आपको पता होना ही चाहिए। तो यदि आप देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ एक आता है जो इस ऑप्शन में बैठ रहा है, यदि ये भी नहीं पता है तो छोड़ दो। इसके अलावा फर्स्ट मॉडल भी कॉमन है, कई कम लोगों को पता रहता है, लेकिन हारत दामोदर मॉडल है। सो वन का आंसर जो है टू होगा, ये दो में आता है। तो इन दोनों में यदि आपको नहीं पता है तो हो सकता है प्रॉब्लम है, अदरवाइज यदि आपको सेकेंड मॉडल का पता है तो कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सेकेंड मॉडल जो फाइव ईयर प्लान है महालनोबिस मॉडल है, जिसमें इंडस्ट्रीज को ज्यादा ध्यान दिया गया था। नहीं पता है तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं फिर से match the minerals with the industries. अब this is also a very very easy question, पढ़ते आए हैं अपन को नॉर्मल आम भाषा में पता भी है, अपन देखते रहते हैं। लाइमस्टोन किस लिए यूज होता है? सीमेंट के लिए, सही बात है। कॉपर किस लिए यूज होता है? इलेक्ट्रिकल गुड्स के लिए, सही बात है। बॉक्साइट, बॉक्साइट किसका ओर है? एल्यूमिनियम का ओर है। एल्यूमिनियम बहुत हल्का होता है इसलिए एरोप्लेन के लिए यूज होता है, सही बात है। मैंगनीज आयरन में मिला के स्टील बनता है, तो ये भी सही बात है। तो सब कुछ सही ऑर्डर में मैच है। तो वन का ए, बी का टू, सी का, तो this is also easy question, इसमें कुछ भी दिमाग नहीं लगाना था। नेक्स्ट है, फिर अपन बात करते हैं कौन सी लैंग्वेज और कंट्री सही तरीके से मैच नहीं किया गया है। डैनिश नाम को पता चल रहा है, डेनमार्क है। डच किसकी है? नीदरलैंड्स की, ये भी पता होना चाहिए आपको। बहुत इजी क्वेश्चन है sir, again very very easy question, इसमें कभी भी गलती मत करिएगा। ध्यान रखिएगा, कभी भी कोई इजी क्वेश्चन आता है तो बहुत बार अपन प्रेशर में उसे जल्दी से जल्दी मार्क करते हैं। इसीलिए आप क्वेश्चन को देखिए, जब भी मैं पढ़ता हूं क्वेश्चन नॉट करेक्ट पूछा है या करेक्ट पूछा है उसे मार्क कर लेता हूं। यही स्ट्रैटेजी आपको भी एग्जाम में फॉलो करना है कि यहां पर नॉट करेक्ट पूछा है तो तुरंत नॉट पर गोला लगा दीजिए ताकि आप धोखे से हड़बड़ी में सही वाले ऑप्शन को ना मार्क कर दे। आती हुई चीज को कभी भी एग्जाम में गलत मत करिएगा, बहुत बड़ा ब्लंडर है ये। नेक्स्ट है मैंडरिन। मैंडरिन तो सबसे ज्यादा स्पोकन लैंग्वेज है दुनिया की, चाइना की लैंग्वेज है। बहासा थाईलैंड की गलत हो गया। बहासा जो लैंग्वेज है ये इंडोनेशिया में बोली जाती है और थाईलैंड भाषा जो की भाषा है वो थाई है। तो यदि गलत पूछा है तो हो सकता है भाषा आपको ना पता हो, लेकिन ये जो टॉप थ्री लैंग्वेजेस हैं ये तो आपको पता होना ही चाहिए क्योंकि बहुत कॉमन है, इसलिए this is an easy question. Next है which of the following is not correctly matched. तो यहां पर है प्राइमरी एनर्जी टाइडल पावर, यही गलत हो गया। प्राइमरी एनर्जी क्या होता है? जिससे इंसान या आज की डेट में ह्यूमन काइंड सबसे ज्यादा सोर्स ऑफ एनर्जी है। तो इंडिया की प्राइमरी एनर्जी क्या है जो सबसे ज्यादा प्रूवन है? थर्मल पावर। थर्मल पावर यानी कि कोल, जो मोर देन टू थर्ड 66% से ज्यादा इंडिया की जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है वो कोल से प्रोड्यूस होती है, कोयला जलाने से। तो ये तो भैया अपने को बचपन से पता है। क्या primary source of energy tidal होगी? टाइडल कितना प्रोड्यूस होता है? बहुत इजी क्वेश्चन, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना इसमें, इसमें एलिमिनेशन की जरूरत ही नहीं है। नेक्स्ट है which of the following statement is are correct with reference to Indian Railways? Achieving 100% electrification by 2023, पता है तो हाँ करिए, नहीं पता है तो छोड़ दीजिए। A net zero carbon emission network by 2030, तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। बहुत ज्यादा न्यूज में थे क्योंकि एक कंट्रोवर्सी इमर्ज हुई थी क्या इलेक्ट्रीफाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और अपडेट के लिए बता दूं, आज की डेट में 100% जो इंडियन रेलवेज है वो इलेक्ट्रीफाइड है और एक बहुत ही एम्बिशियस टारगेट सेटअप किया गया है कि 2030 तक net zero emission Indian railways achieve करे। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं। नेक्स्ट अपन आते हैं, ऐसे में पता रहे मारो, नहीं पता रहे इतने फैक्चुअल को छोड़ दो। The last Subedar of Bengal who was appointed by Mughal emperor, very easy question again, क्योंकि ये पूरा अपन ने डील किया है। ये कौन थे? ये थे मुर्शिद कुली खान। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत बार इसको अपन ने पढ़ा था, क्वेश्चन भी इसके ऊपर किए थे, तो this are very easy question. Next अपन आते हैं which of the following pair is not correctly matched. अब देखिए जो बहुत इजी क्वेश्चन है उसमें कोई एलिमिनेशन स्ट्रैटेजी लगा के टाइम वेस्ट करने का मतलब नहीं है, इसलिए मैं उसमें जल्दी बढ़ रहा हूं। अब देखिए ये जो है ये डिफिकल्ट क्वेश्चन हो जाता है बाबा। रीजन बीइंग इज क्योंकि ये जो छोटी छोटी कंट्रीज है ना, इनके कैपिटल नॉर्मली इंसानों को याद नहीं रहते, अपने को याद नहीं रहते हैं। कभी कोई गया है या कुछ किसी को हॉबी है, शौक है तो अलग बात है। तो कंट्री विद कैपिटल पूछा है, बारबाडोस का कैपिटल सेंट जॉन है, सही बात है। डोमिनिशिया का कैपिटल सेंट डोमिंगो है, ये गलत है, इसका कैपिटल आई थिंक रोजियो है, तो रोजियो है, डोमिंगो गलत हो गया। एल सल्वाडोर का कैपिटल बिल्कुल आसान है, सैन सल्वाडोर। बहामास का कैपिटल है नसाउ, ये स्टेटमेंट सही है। डोमिनिशिया का कैपिटल आई थिंक रसाउ, रोशियो है, ऐसा करके कुछ है। नाउ बिकॉज मैं यूपीएससी का ज्योग्राफी ऑप्शनल का स्टूडेंट था तो मुझे इनके बारे में पता है, नॉर्मली नहीं पता रहेगा तो इस क्वेश्चन में टेंशन मत लीजिए, डिफिकल्ट क्वेश्चन है, नहीं बनता है दिमाग मत लगाइए, छोड़ दीजिए। नेक्स्ट है which of the following island is known as a land of promise. Again a very typical question, difficult category का क्वेश्चन है, हो सकता है ना बने। तो यदि अपन देखें क्यूबा, जावा, सुलावेसी, एक्चुअली जो कैप जो है मिंदानुआ, ये जो है फिलीपींस का एक आइलैंड है जो सेकंड सबसे बड़ा आइलैंड है। जब मैंने वर्ल्ड ज्योग्राफी की क्लास कराई थी तो मैंने इस आइलैंड का जिक्र किया था, बट इसके बारे में डिटेल्स नहीं बताई थी क्योंकि बहुत ज्यादा डेप्थ हो जाता है। सो इसे वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन। सॉइल अच्छी है, मिनरल्स पाए जाते हैं, एनवायरनमेंट अच्छा है, इसीलिए एक प्रॉमिसिंग आइलैंड कंसिडर किया जाता है। इस क्वेश्चन को नहीं बने आपसे तो घबराइए मत, ये बहुत लोगों से नहीं बनेगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं नेम ऑफ द एक्ट और कौन से साल में पास हुआ, ये आपसे बन जाना चाहिए। ये मीडियम टू इजी लेवल का क्वेश्चन है और ये बहुत ही फेमस एक्ट्स हैं, तो ये आपसे बनना चाहिए। ये इन्वायरमेंट में आपको जरूर पढ़ना चाहिए ये सारे एक्ट। फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट का पास हुआ था 1980, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का पास हुआ था 1986, एयर कंट्रोल एक्ट का पास हुआ था 1981। तो अच्छा ये सारे सही दे रखे हैं, ओके दीस आर करेक्ट, 1981। और वाटर पोल्यूशन कंट्रोल एक्ट 1974, सबके सब सही मैच किए हैं। तो बेसिकली मैच बोला है तो एक तो चीज मैच द कॉलम में आपको दो भी पता रहते हैं तो आप मैच कर लेते हो, तो यू हैव एनी टू, बाकी तो आप मैच कर ही सकते हो। तो सपोज ये इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट तो सबको पता होता है 1986 का, तो सपोज यू नो वन, टू का टू, तो यदि आप देख लो सो केवल एक ही है जिसमें टू का टू आ रहा है, या कोई और भी रहेगा इस तरीके से आपको पता रहे तो आप टैली करके सही आंसर निकाल सकते हो। मैच द कॉलम ध्यान रखिएगा, आपके लिए आसान होता है। बहुत बार स्टूडेंट्स को मैंने बात की है, पेपर के टाइम उन्हें लगता है सर इतना बड़ा क्वेश्चन है कैसे अटेम्प्ट करें, छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना है। मैच द कॉलम में आपको एक भी सही मिला तो आप सही आंसर ऑब्टेन कर लेते हो। नेक्स्ट अपन बात करते हैं under which article of the Indian constitution the parliament can make laws on state list. ये अपन ने बहुत डेप्थ में पढ़ा था कि पांच कंडीशंस होती हैं जहां पर पार्लियामेंट स्टेट लॉ के ऊपर लेजिस्लेट कर सकता है। बहुत डेप्थ में पढ़ा था, बट मैंने उस क्लास में आर्टिकल्स नहीं कराए थे क्योंकि आर्टिकल्स थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है। तो यदि आपको पता है वेल एंड गुड, वरना इस क्वेश्चन को देखिए क्योंकि सारे जो हैं आसपास के आर्टिकल्स हैं, इनको रिस्क लेना बहुत भारी पड़ेगा, इसको मत अटेम्प्ट करिए यदि नहीं पता है। वैसे जो आंसर है इसका आर्टिकल 253 है। आर्टिकल 253 में यह कहा गया है कि जब भी इंटरनेशनल ट्रीटी को पूरा करने के लिए क्या कर सकते हैं, पार्लियामेंट लॉ बना सकता है स्टेट लॉज के ऊपर। इसी तहत अपन ने देखा था यूएन लॉ और इस तरीके के जो रिमेनिंग लॉज हैं वो पास हुए थे। नेक्स्ट आता है which one of the following book by former RBI governor was published in July. ये 2021 का करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, आज के लिए नॉन रेलेवेंट है, छोड़ दीजिए। नेक्स्ट आता है the famous Tamaria tribe are found in which of the following state. ये उस समय 2021 में न्यूज में थी क्योंकि उन्हें रिसेंटली ट्राइब शेड्यूल्ड ट्राइब के स्टेटस में डाला गया था। आज की डेट में नॉन रेलेवेंट, फिर भी पता होना चाहिए। तो झारखंड में ट्राइब पाई जाती है टमरिया ट्राइब। नेक्स्ट देखते हैं Djibouti code of conduct is related to. अब ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, मैक्सिमम लोगों को पता होना चाहिए, नहीं पता है तो थोड़ा सा देखते हैं क्या अपन इसको एलिमिनेशन से बना सकते हैं। आ, ये अपन ने बहुत डेप्थ में किया था, ग्रेट हॉर्न ऑफ अफ्रीका याद है, जो ड्रॉट के लिए फेमस है, जहां पर बहुत ज्यादा पायरेसी वाले इवेंट होते रहते हैं, ये अपन ने आ, देखा था। तो ग्रेट हॉर्न ऑफ अफ्रीका, अब देखो इसके ऑप्शंस देखते हैं। Principles for conducting nuclear test, भैया या तो नहीं न्यूक्लियर पावर है ना तो अफ्रीका में कभी न्यूक्लियर टेस्ट हुआ है, तो न्यूक्लियर का तो कोई भी लेना देना नहीं है इससे, ठीक है, ये हटा दो। चार्टर ऑफ एथिक्स हो सकता है, पर आप खुद सोचो एथिक्स और ये सब जो बड़ी बड़ी बातें हैं ना, ये हमेशा वेस्टर्न वर्ल्ड करता है, ये वेस्टर्न डोमिनेटेड प्रिंसिपल्स हैं जो हम जैसे पुअर कंट्रीज पर या ओरिएंटल कंट्रीज पर इंपोज किया जाता है। तो सी भी बहुत अनलाइकली है। International maritime grouping against piracy, conservation of Congo basin. अब कॉन्गो है, अपन ने पढ़ा था कॉन्गो को, कॉन्गो कहां पर है? वेस्ट अफ्रीका में एक नदी बहती है, उसे कॉन्गो कहा जाता है। और जिबोटी कहां पर है? ईस्ट अफ्रीका में है, ग्रेट हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। तो East African nation West Africa की नदी के ऊपर तो बनाएगा नहीं, तो ये भी नहीं हो सकता। हमने एक और बात पढ़ी थी कि ये जो पूरा ग्रेट हॉर्न ऑफ अफ्रीका है ये किसके लिए फेमस है? यहाँ पर पायरेसी बहुत होती है, और मैंने आपको बताया भी था कि अभी पायरेसी रिलेटेड इंसिडेंट बहुत बढ़ रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये इस तरीके से अपन बी पर आंसर ला सकते हैं, एलिमिनेशन लगा के, या तो अपन जिबोटी कहां पर है उसकी टेक्निक यूज करके ये इवेंट पर ला सकते हैं। तो एक ग्रुपिंग है जो पायरेसी को रोकने के लिए कोशिश करती है, एक इंटरनेशनल ग्रुप है वो गार्ड करते हैं, ऐसा कुछ है। इससे ज्यादा डेप्थ में अभी जानने की जरूरत नहीं है। Niger crop is a oil crop, what is the content of its seed? कितना ऑयल कंटेंट निकलता है इस सीड से? अगेन प्रॉब्लमेटिक है, यदि आपको थोड़ा सा ऑयल सीड के बारे में पता है तो तो शायद आप पढ़ सकते हो, कोई बीएससी वगैरह का होगा तो उसके लिए आसान क्वेश्चन है, अदरवाइज कॉमन में ये क्वेश्चन डिफिकल्ट होता है। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, what is the content of oil in its seed, seed में कितना ऑयल है। यानी कि देखो एक चीज तो समझ में आप समझो ये क्या है, एक ऑयल सीड क्रॉप है, यानी कि इससे तेल निकाला जाता है। तेल निकाला जाता है मतलब जरूरी ये है कि इसके जो सीड है उसमें ऑयल अच्छी खासा मात्रा में होना चाहिए, तभी निकाला जाएगा। तो अपन देखते हैं क्या करा जा सकता है। सेवन टू सिक्सटीन तो बहुत कम है यार, सेवन टू ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, थर्टी सिक्स। तो नॉर्मली एक आ, मेरे दिमाग से चले तो ये सत्ताईस से लेकर ये दोनों में से कोई होना चाहिए। और नॉर्मली जो नाइजर सीड है, सेसमी सीड है, इनमें जो होता है ज्यादा तरफ होता है। तो एक्चुअली इसका आंसर है डी। नहीं भी पता है तो कम से कम ये दो में से एक को तो मारेंगे आप। तो इतने में अराइव कर लेना चाहिए आपको कि ये इन ऑयल सीड है, ऑयल सीड में तेल ज्यादा होना चाहिए सीड में, तभी तो तेल निकलेगा। इतना तो आप करके ये दोनों में से किसी एक में मार सकते थे। तो इस तरीके से दो ऑप्शन को तो आप लॉजिक से बिल्कुल एलिमिनेट कर सकते थे। नेक्स्ट अपन आते हैं, Indonesia does not share its land boundary with which one of the following country. ये क्वेश्चन अगेन मैंने आपको बताया था, दो एरिया मैंने आपको मैप में बताया था कि साउथ ईस्ट एशिया और दूसरा आता है मेडिटरेनियन के आसपास की कंट्रीज। ये दोनों कंट्रीज के बारे में पढ़ के जाइएगा मैप के थ्रू, बहुत बार आता है। तो उसी तरीके से अब देखो इंडोनेशिया, ये यदि आपको मैप नहीं पता रहेगा तो आप नहीं मार्क कर सकते। तो बेसिकली सिचुएशन ऐसी है कि इंडोनेशिया मलेशिया के साथ भी शेयर करता है, पीएनजी के साथ भी शेयर करता है, तिमोर लेस्टी के साथ भी करता है, ब्रूने एक छोटा सा किंगडम है उसके साथ शेयर नहीं करता है। तो I have added a map, यदि मैप नहीं पता है तो देखो मलेशिया है, ये पूरा का पूरा ऐसे, तो मलेशिया के साथ इंडोनेशिया यहाँ पर शेयर करता है। इसके अलावा यहाँ छोटी सी सिंगापुर है, सिंगापुर होता तो सिंगापुर के साथ शेयर नहीं करता। और over here PNG, over here यहाँ पर आप देखोगे ये तिमोर के साथ शेयर कर लिया, ब्रूने एक छोटी सी कंट्री है यहाँ पर, उसके साथ शेयर नहीं करता है। ठीक है, नेक्स्ट अपन आते हैं, as per the 2011 census the correct ascending order of states in terms of scheduled tribe population. Scheduled tribe की पॉपुलेशन के हिसाब से अरेंज करना है आपको असेंडिंग ऑर्डर में, यानी कि सबसे कम जिसकी है पॉपुलेशन उसमें सबसे पहले अरेंज करना है इस तरीके से। अगेन देखो नॉर्मली जो, हाँ, जैसे मैंने जब मैं पेपर दिया था तो मुझे परसेंटेज याद थे नॉर्थ ईस्ट, क्योंकि बहुत सारी ट्राइब्स हैं, ये पॉपुलेशन पूछा है तो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, मैं आपको ओपनली क्वेश्चन बता रहा हूं, this is a quite difficult question. But मुझे एक चीज पता है, out of the total north east सबसे जो खाली स्टेट है ना वो है अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश में definitely population of the tribe यदि बहुत हाई भी होगी ना, यदि 70% होगी, 60% होगी, तब भी ओवरऑल पॉपुलेशन बहुत कम है, इस वजह से अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम रहेगी, ये तो मुझे पक्का है। लेकिन यहां से मेरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता है क्योंकि तीन स्टेट्स में अरुणाचल प्रदेश सबसे पहले दे रखा है, फिर मेघालय, मिजोरम, नागालैंड। यहां पर यदि आपको कोई आइडिया है तो अटेम्प्ट करिए, नहीं आइडिया है तो मत करिए। बेसिकली मुझे पता है इस क्वेश्चन में क्योंकि मैं मिजोरम काफी समय रहा हूं, मैंने बहुत बार मिजोरम में पढ़ाया है वहाँ की क्लासेस में, तो I am familiar with the Mizoram culture और मिजोरम के बहुत सारे आर्ट एंड कल्चर, उनकी लिविंग लाइफस्टाइल, उनके प्रॉब्लम, सोशल प्रॉब्लम्स अदर के बारे में मैं जानता हूँ। तो मिजोरम में करीब करीब डोमिनेंट 86% मिजो ट्राइब है और वो बहुत सारी है। तो बेसिकली इसका आंसर यहाँ पर है, अभी स्टोरी में नहीं जाते, आपका टाइम कीमती है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं match list one and two with the select, एक फ्रूट है और उसका लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, ये मैच करना है। अब देखो जितने भी स्टेट्स दिए हैं, एप्पल को देख के तो मेरे को बिल्कुल डायरेक्ट समझ में आ गया भैया जम्मू एंड कश्मीर है, ये तो बहुत आसान है। दूसरी चीज जो मुझे देख के बिल्कुल समझ में आ गया कि कोकोनट सदर्न इंडिया में होता है, सदर्न इंडिया का एकमात्र स्टेट है केरल, तो ये दो तो मैं बिल्कुल निश्चिंत हूं। क्या फोर का वन ऑप्शन, यानी कि फोर का डी का वन ऑप्शन यदि मैं देखूं तो ये सिर्फ इसमें आ रहा है। So can you see that, this is the answer. सिर्फ और सिर्फ मुझे ये पता रहता एप्पल का जम्मू एंड कश्मीर हो रहा है तो मैं उससे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता हूं। मुझे लीची, मैंगो ये सब का पता ना भी हो तो भी चल जाएगा, ठीक है। हालांकि वैसे लीची का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है बिहार, मुजफ्फरपुर वगैरह में बहुत सारी ट्रेजेडी हुई है, आपको पता भी होगा, कुछ साल पहले बच्चे बहुत सारे खा रहे थे, मर गए थे, और मैंगो का अपना यूपी सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है। नेक्स्ट आता है Indian urban observatory is situated at which one of the following place. पता होगा तो ठीक है, नहीं पता होगा तो इसको छोड़ दीजिए। देखिए बेसिकली ये क्या है, स्मार्ट सिटी के अंदर डेटा कलेक्शन ग्रिड बनाई गई थी। तो ये जो है नॉर्मली ऐसे सारे एक्सपेरिमेंट मैं आपको पहले भी बताया हूं यूनियन टेरिटरी में किए जाते हैं, और डेटा से रिलेटेड है तो जहां पर पॉपुलेशन ज्यादा होगी, मैनेजमेंट अच्छा होगा, शॉर्ट तरीके से किया जा सकता है वहां पर क्या। तो ये है एक्चुअली न्यू दिल्ली में ये किया गया था, पूरे के पूरे डेटा को कलेक्ट करना और उसको बेसिकली अलग अलग कैटेगरी में अपन एनालाइज करेंगे। ये था स्मार्ट सिटी के अंदर। तो वाराणसी तो छोटा है, चंडीगढ़ या न्यू दिल्ली में से कोई डाउट आपको हो सकता था, देहरादून अगेन रीजनल लेवल का हो जाता है तो उसमें भी नहीं पूछा जाएगा। तो न्यू दिल्ली या चंडीगढ़ में से कोई एक था जो आपको हो सकता था डाउट, बट प्रेफर यदि पता है तो न्यू दिल्ली मारो, नहीं है तो बी या सी में से कोई मारो। नेक्स्ट है consider the following events and arrange this in chronological order. अब देखो फिर से मुझे डेट तो याद नहीं रहती है, मैक्सिमम बच्चों का यही कह रहता है कि सर डेट याद नहीं रहती है, तो ऐसे क्वेश्चन को कैसे करें, करेक्ट ऑर्डर में जमाना है। अब देखो starting of Kesari, execution of Khudiram Bose, assassination of Curzon Wyllie and starting of एक न्यूज़पेपर है। अब मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूं, अल हिलाल न्यूज़पेपर मैं इतने समय से पढ़ा रहा हूं, पढ़ रहा हूं, लेकिन अल हिलाल न्यूज़पेपर मैंने भी नहीं पढ़ा था, अभी तक मुझे नहीं पता था, तो मैं फोर्थ को तो छोड़ दूंगा। मेरा जो जजमेंट रहेगा वन टू थ्री के बेसिस पे रहेगा। सो, मुझे एक बात पता है, व्हाट इज दैट, कि केसरी न्यूज़पेपर ना बहुत पहले आ चुका था, 1800s के जो एंड में था, एंड ऑफ सॉरी 18 बोल रहा हूँ, यस 18, मतलब बेसिकली 1880s या 890s के ऐसे समय में आ चुका था केसरी न्यूज़पेपर। याद कीजिए जिसमें अपन ने बात भी किया था 1897 में आ, तिलक ने क्या करवाया था, उनके न्यूज़पेपर से इंस्पायर होकर चापेकर ब्रदर्स ने एक जो पुणे के प्लेग कमिश्नर थे रांड, उनकी आ, उनको मरवा दिया था, उनका मर्डर कर दिया था। तो ये कहीं उस समय का है। और मुझे ये भी पता है कि ये जो एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुआ, ये स्टार्ट हुआ, इसे अपन ने क्या पढ़ा था, रिवॉल्यूशनरी फेज बोला जाता था। और ये पहला रिवॉल्यूशनरी फेज जो स्टार्ट हुआ जब 1905 का जो मूवमेंट है वो खत्म हो गया, स्वदेशी मूवमेंट जब खत्म हो गया और यूथ की एनर्जी चैनलाइज नहीं हो पाई, तब किया गया था। यानी कि ये जो दोनों इवेंट हैं ये थर्ड के बाद होंगे, यानी कि थर्ड पहले होगा वन से, थर्ड पहले होगा टू से। ये दो मुझे इतने लॉजिक से पता चल गया। तो फिर से अब मैं आता हूं ऑप्शंस की तरफ। करेक्ट पूछा है, थर्ड वन से भी पहले, थर्ड टू से भी पहले, ये हो सकता है। ये बी बिल्कुल नहीं हो सकता, थर्ड का में सी नहीं हो सकता, डी देखेंगे तो डी भी हो सकता है। अब मुझे एक बात समझ में आ गई, ए या डी में से कोई होगा, यानी कि मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग ऑफ हिस्ट्री से दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया। दो ऑप्शन मैं वापस से देखूंगा, अब मैं फिर से कोशिश करूंगा क्या मैं किसी तरीके से इनको निकाल सकता हूं बाकी तरीके से। तो अब मुझे देखना है एग्जीक्यूशन ऑफ खुदीराम बोस और कर्जन विली। तो ये मुझे एक्चुअली ये मैंने आपको क्लास में कराया भी था। तो जो कर्जन विली है इनका जो असैसिनेशन हुआ था लंदन में हुआ था, और खुदीराम बोस का जो असैसिनेशन हुआ था इंडिया में हुआ था। पहले जो फेज था उसमें इंडिया की रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी स्टार्ट हुई थी, बाद में लंदन की स्टार्ट हुई थी, बाहर हुई थी। और इनका असैसिनेशन, कर्जन विली के असैसिनेशन के बाद ही मैंने आपको बताया था लंदन सेफ नहीं रहा और अदर एरियाज में सारे के सारे इंडिया का जो हाउसेस थे, इंडिया हाउस ऑफ लंदन, वो अदर प्लेसेस में मूव हो गया, बर्लिन में मूव कर गया। और इसके बाद अपन ने गदर पार्टी के बारे में पढ़ा था। तो यानी कि वन और टू में से क्या होगा, जो कर्जन विली है वो बाद में आएंगे, टू पहले आएंगे। तो जिसमें भी टू पहले आएगा वन से, इन दोनों में से, यानी कि A, so this would be the answer. आप देख रहे हो मुझे एक की भी डेट मैंने नहीं याद करी, कभी भी नहीं याद करी, एक रफ आइडिया था क्योंकि मैंने हिस्ट्री को समझ के पढ़ा है, इससे मैंने इस आंसर को क्रैक कर लिया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, which of the following union territories of India has the lowest sex ratio as per census 2011। पता होना चाहिए, नहीं पता है तो कोई बात नहीं। अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप, ये दोनों के जो सेक्स रेशियो है कंपैरेटिवली हायर साइड है। मैं आपको बता दूं सारी की सारी यूटीज जो आ, आ, इंडिया मतलब इंडिया के मेनलैंड से अटैच हैं उनका सेक्स रेशियो कम है, जिसमें में से सबसे कम जो है वो दामन एंड ड्यू का है, क्योंकि बहुत सारे आजू बाजू के लोग यहाँ पर आते हैं काम करने के लिए और वो मोस्टली मेल रहते हैं, फीमेल उनके घर पे रहती हैं। तो पता है तो ठीक है, नहीं तो कम से कम अंडमान एंड निकोबार और लक्षद्वीप तो नहीं होगा, ये तो आपको पता ही होना चाहिए, क्योंकि वहां पर ट्राइबल रहते हैं और ट्राइबल के पास ये टेक्नोलॉजी या ये कल्चर नहीं है कि वो आ, महिलाओं को डिस्क्रिमिनेट करें किसी भी बेसिस में, आ, कम से कम बर्थ के समय, ये तो नहीं है। तो बी, सी और डी तो बिल्कुल नहीं हो सकता। चंडीगढ़ या दामन एंड ड्यू में आपको कंफ्यूजन है तो आप सोच सकते हो, लेकिन सी या डी तो एलिमिनेट करना ही पड़ेगा दिमाग लगा के। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, which of the following state of India reported lowest percent of urban population. Lowest urban population किसकी है? ये देखो, अब ये सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं ये पिछड़े स्टेट्स के दिए हुए हैं, बैकवर्ड स्टेट्स, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट बन जाता है। तो पता है तो ठीक है, नहीं पता है राजस्थान तो नहीं होगा, सिंपल सी बात है, काफी मतलब कुछ आ, आ, एक तो बड़ा स्टेट है, सबसे लार्जेस्ट स्टेट है। दूसरी बात क्या है, काफी सारे आ, इसमें सिटीज भी हैं कंपेयर टू आप बाकी सारे देखोगे तो। तो एक्चुअली हिमाचल प्रदेश की सबसे लोवेस्ट अर्बनाइजेशन रेट है। पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो आप हिमाचल या बिहार में कंफ्यूज हो गए, लेकिन बिहार में भी कुछ आपको मेजर सिटीज मिलते हैं। तो I think maximum of you might know this यदि आप ज्योग्राफी जहां से भी किए होगे। Now consider following events and arrange this in chronological order. फिर से यही क्रोनोलॉजिकल वाला आया है, सही ऑर्डर में जमाना। Launching of community development programme, recommendation of democratic decentralisation, फिर आता है यहाँ पर initiation of key village scheme, district rural rural development, ये ऐसा ऐसा कुछ है। अब बहुत सारे लोग इसको देख के घबरा जाएंगे। अब मेरा दिमाग कैसे काम करेगा इसमें कि भैया ये एक क्वेश्चन है, जब मैं सोचूंगा जब भारत आजाद हुआ और रिपब्लिक बना 1950 में, तब क्या सिचुएशन थी, तब उस समय किसका इन्फ्लुएंस था? एक नेहरू का इन्फ्लुएंस था, दूसरा गांधी का इन्फ्लुएंस था। गांधी के इन्फ्लुएंस में क्या था, एक सब कुछ विलेज लेवल की इकोनॉमी की बात करने जा रहे थे। तो स्टार्टिंग में क्या हुआ था, डिस्ट्रिक्ट से ज्यादा विलेज लेवल पर एक सेल्फ सफिशिएंट विलेज यूनिट को बनाने का पूरा का पूरा प्रोग्राम था। तो की विलेज स्कीम पहला होना चाहिए, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है। उसके बाद कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम इन दोनों के बेसिस में होना चाहिए, और ये दोनों में कोई भी ऑर्डर हो सकता है, बट एक बात तय है कि डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट, डिस्ट्रिक्ट तो बहुत बाद में फोकस में आया, तो जो भी है फोर्थ जो है लास्ट में होगा, ये बात मुझे बिल्कुल पता है। तो फोर्थ तो अब, लेकिन ये कोई बहुत ऑर्डर नहीं आ रहा है, केवल केवल एक ऑप्शन एलिमिनेट हुआ। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि whether is it community development, की विलेजेस या डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन। तो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि ये पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस की बात कर रहा है। ये अपन ने पढ़ा है, बहुत सारी कमिटी सेटअप हुई थी जो स्टार्ट हुई थी 1957 से सेटअप होना स्टार्ट हुई थी। सबसे पहली कमेटी थी बलवंत राय मेहता कमेटी, तो ये बाद बाद में सेटअप हुई थी। तो कहीं ना कहीं ये जो होगा third would be the second largest. अब ये दोनों में से कुछ भी हो सकता है, आपको इतना समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं है तो ये एक जस्ट तुक्का भिराने का तरीका है, कैसे दिमाग लगाया जा सकता है, तो पता है तो ठीक है, वरना इस क्वेश्चन में कोई भी आइडिया नहीं है तो छोड़ दीजिए। बहुत सारे लोगों को ये डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन कमेटी का भी नहीं पता होगा, तो ये लॉजिक नहीं काम करेगा। तो हो सकता है बहुतों के लिए डिफिकल्ट क्वेश्चन होगा, थोड़ा सा डेप्थ में गया है, तो इस क्वेश्चन में यदि कुछ नहीं पता है तो छोड़ देना बेटर ऑप्शन है आपके लिए। नेक्स्ट अपन बात करते हैं the practice of gooty in plants is used for the purpose of. पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो छोड़ दो। वेजिटेटिव प्रोपगेशन अगेन क्या है, टिपिकल क्वेश्चन है, साइंस का क्वेश्चन है, और वेजिटेटिव प्रोपगेशन में भी क्या है, एक स्पेसिफिक मेथड यूज किया गया है, तो मोस्टली लोगों को नहीं पता रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं which of the following is not a part of 10 Polynesia. Again a very difficult question, क्योंकि लोगों को नहीं पता रहता है ये। टोंगा, टुवालू, ताहिती। हालांकि जो ऑप्शंस दिए हैं ऑप्शन से इजी हो जाता है, टीनियन इसका आंसर है। तो यदि आप लोगों ने मैप देखा होगा कभी, मैं अपनी क्लास में एक बेसिक आइडिया दिया था कि पॉलिनेशिया, माइक्रोनेशिया क्या होती हैं, कहां से सिचुएटेड हैं, लेकिन कंट्रीज के डेप्थ में मैं भी नहीं गया था। सो, पता है तो ठीक है, अगेन ऑप्शन के बेसिस में दिस बिकम्स इजी, बट किसी को कोई ज्योग्राफी का आइडिया नहीं है, सारे नाम एक जैसे लगेंगे तो उनको छोड़ देना चाहिए। नेक्स्ट अपन आते हैं with reference to Fort William College Calcutta, which of the following statements are correct. It was founded on tenth June 1800 within the Fort William complex in Calcutta. ये इंस्टीट्यूट के बारे में अपन ने बात की है कि ये इंस्टीट्यूट को स्टैब्लिश किया गया था, और क्यों स्टैब्लिश किया गया था, ताकि जो सिविल सर्वेंट्स थे इन्हें यहां पर पढ़ाया जा सके। और बहुत ही जल्दी अपन ने देखा था इसे बैन कर दिया गया था और बाद में इसे हैलीबेरी कॉलेज लंदन में सारे सिविल सर्वेंट्स को ट्रेन करने के लिए भेजा गया। तो ये आ, ये जो है within the Fort William complex in Calcutta, ये स्टेटमेंट पहला वाला सही है, लेकिन यहां पर एक डेट दी है। अगेन ये जो डेट दी है I am not very sure क्या 10 जून 1800 में ही सेटअप किया था। मुझे पता है ये सेटअप किया था वेलिस्ले ने, मुझे पता है वेलिस्ले का रूल स्टार्ट होता है 1799 से, तो इन्होंने 1800 में सेटअप किया था, ये मुझे पता है। लेकिन यहां पर एक पर्टिकुलर डेट दी है 10 जून, I am not very sure कि 10 जून में हुआ था कि नहीं, तो इस पोर्शन को मैं क्वेश्चन मार्क लगाऊंगा। Now the main purpose of establishing this college was to teach Indian the languages of British officers. बिल्कुल सही है, सिविल सर्वेंट्स को ट्रेन करने का ही, उनको लैंग्वेज से परिचित कराना था ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन से। तो सेकेंड स्टेटमेंट तो सही है, तो या तो ये होगा बी या तो सी होगा, दोनों में से कोई एक होगा। मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, कभी भी आप कोई भी एग्जाम में कोई स्पेसिफिक डेट दे रहे हो, देख रहे हो कभी भी, तो बहुत ज्यादा चांस होती है, मोर देन 70% चांस होती है कि ये क्वेश्चन जो है गलत रहेगा, और ऐसा ही यहां पर भी हुआ, ये गलत है। बाकी पूरा स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये जो इंस्टीट्यूट है ये सेटअप हुआ था 10 जुलाई 1800 में। तो मोस्ट ऑफ द केसेस में, अगेन एग्जाम के बाद मुझे गाली मत दीजिएगा यदि कोई स्पेसिफिक डेट पूछा और सही हो गया, ये एक मोस्ट, uh, यदि आप मैथमेटिकली बात करोगे तो सिर्फ एक चांस है कि सारी डेट्स में से एक डेट सही होगी, बट बाकी सारी डेट्स में गलत होगा। तो इसलिए जब भी ऐसा क्वेश्चन आता था और मुझे एग्जाम में नहीं पता होता था तो मैं उसको हमेशा गलत मार के आता था। बाकी जैसा आपका मन करे आप कर सकते हो। In my experience most of the cases में जब स्पेसिफिक डेट दी रहती है वो गलत रहती है। तो इसका आंसर है बी। नेक्स्ट आते हैं, which of the following iron and steel plant is not located on a river. बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि बोकारो बोकारो नदी पर सिचुएटेड है, जमशेदपुर भी, फिर यहां पर भी एक सुबर्ण रेखा नदी है, बहुत सिंपल है, भद्रावती, फिर भद्रावती नदी पर सिचुएटेड है। तो भिलाई कोई भी मेजर नदी पर सिचुएटेड नहीं है। Because I have lived in Bhilai, तो मेरे लिए बहुत ईजी क्वेश्चन था, हो सकता है आपके लिए ना हो, तो नहीं होगा तो देख लीजिएगा, बाकी ये पता होना चाहिए था, it is easy question. Next है, which of the following eatables is the best source of all the essential amino acids? Banana, pulses, egg and fish. Amino acids का देखो, जब अमीनो एसिड्स की बात आती है तो दो नाम सबसे ज्यादा आते हैं, एग और फिश। फिश जो आता है, सारी फिशेस नहीं रहती हैं, कुछ फिशेस जो रहती हैं अमीनो एसिड्स और ओमेगा थ्री में बहुत ज्यादा रिच रहती हैं, लेकिन यहां पर कौन सी फिश है स्पेसिफिकली नहीं बताया है, इस वजह से the better answer would be egg. इसका आंसर फिर एग्जाम वालों ने भी, यूपीपीएससी ने भी एग ही कंसिडर किया था। एग को सबसे ज्यादा ऑल अमीनो एसिड्स के रूप में माना जाता है। हालांकि यदि आप स्पेसिफिक फिश यदि कोई नाम दिया होता तो नॉर्मली जो फिश रहती है वो ज्यादा रिच रहती है। नेक्स्ट बात करते हैं, given below are two statements, एक असर्शन है एक रीजन है। रविन्द्रनाथ टैगोर रिनाउंस्ड नाइटहुड, ये अपन ने पढ़ा था, ये स्टेटमेंट ट्रू है। नेक्स्ट है, he wanted to participate in the non cooperation movement, ये स्टेटमेंट का कोई भी रीजन नहीं है इससे। याद करिए ये अपन ने डायरेक्ट पढ़ा है, बहुत इजी क्वेश्चन है। जब जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपना नाइटहुड का और वहीं पर गांधी जी ने अपना कैसर हिंद का टाइटल को सरेंडर कर दिया था। तो रीजन जो है कुछ भी रिलेटेड नहीं है। सो मार्क कर लीजिएगा, A is true but R is false, A is false, A तो ट्रू है।
तो one is also wrong, both A and R are true and R is not the correct explanation of A, this would be the most accurate. Next अपन बात करते हैं which of the following is not correctly matched. तो यदि आपको पता है तो ठीक है। कुछ स्पीसीज देखिए, सिंधी जो है ये गाय की स्पीसीज सबको पता होती है, बड़ी आ, बर, जो जर्सी गाय होती हैं, सिंधी गाय होती हैं, बड़ी बड़ी गायें होती हैं, बहुत ज्यादा दूध प्रोड्यूस करती हैं, तो ये तो मैच है। गोट का जमुना पारी, ये भी बहुत कॉमन कॉमन ब्रीड है। यदि आप दिल्ली यदि कोई भी रहा है तो जमुना पारी गोट बहुत सबको पता होगा, ठीक है। और buffalo Bharwari, I am not very sure about it. और शेप यदि बात करें तो थरपारकर, ये गलत है, ये थरपारकर जो है ये एक कैटल की वैरायटी है, तो आंसर इसका जो होगा ये आ, गलत पूछा है तो शिप गलत है। पता है तो ठीक है। जब मैंने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया था तो मुझे ए और डी में कंफ्यूजन था, तो ऐसा हो सकता है आपको नहीं पता है तो उस हिसाब से अपनी नॉलेज के बेसिस में अटेम्प्ट करिए, पता है तो अटेम्प्ट करिए। यदि दो को एलिमिनेट कर दे रहे हैं, दो में से डाउट है तो डेफिनेटली अटेम्प्ट करिए, इसमें मैथमेटिकल एडवांटेज होता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं which of the countries is signatory to Abraham Accord. ये 2021 की न्यूज है। बेसिकली जो इजराइल है, इजराइल के अरब कंट्रीज के साथ रिलेशन अच्छे हो रहे थे, तो वो है इजराइल, यूएई और बहरीन, इन लोगों ने रिलेशंस अपने इंप्रूव किए थे इजराइल के साथ। So this is easy question, उस समय बहुत न्यूज में था, घबराने की जरूरत नहीं है। Which of the following relation is not correct, ये तो यार सबको पता होगा, हम लोग कंप्यूटर वाले हैं, हम लोग इतना कंप्यूटर तो सब यूज करते हैं, के बी एम बी, तो वन बाइट एट बिट सही है, वन किलो बाइट्स ये भी सही है, वन गीगा बाइट्स और किलो बाइट्स नहीं, ये जो होगा ये मेगाबाइट्स होगा। इतना तो सबको पता होगा यार, फोटो खींचते हैं, वीडियो बनाते हैं, इतना तो सबको पता है। नेक्स्ट है traditional folk drama Bhand Patthar is related to which state और यूनियन टेरिटरी। पता है तो ठीक, वरना इसको अटेम्प्ट करना बहुत मुश्किल है। इसका आंसर है Jammu and Kashmir. Republic Day में एक बार अनाउंस हुआ था, तो आ, कई बार इसके जो कल्चरल प्रोग्राम्स हैं आते रहते हैं, पता रहना चाहिए, बहुत पॉपुलर है, नहीं पता है तो परेशान मत होइए, जम्मू एंड कश्मीर का है। नेक्स्ट है in which of the following states the area under tube well irrigation is highest. अब देखिए यहाँ पे परसेंटेज एरिया नहीं पूछा है, ये पूछा है सिर्फ एरिया, यानी कि कौन से में एरिया हाईएस्ट है। ध्यान रखिएगा ट्यूबवेल का जो डेवलपमेंट हुआ है सबसे ज्यादा कहां पर हुआ है, जहां पर भी ग्रीन रिवॉल्यूशन इंप्लीमेंट हुआ था, यानी कि जो राइस वीट और ये पूरा सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ था 1967 से, जहां पर ज्यादा खाद दिया ज्यादा खाद दिया गया था, ज्यादा इनपुट्स दिया गया था, उसके थ्रू पूरा का पूरा सिस्टम ऑफ खेती डेवलप किया गया था, उसे ग्रीन रिवॉल्यूशन कहा था, जिससे प्रोडक्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। तो जो भी एरिया है, यदि परसेंटेज ऑफ एरिया आप बोलता कि कितने परसेंटेज में ज्यादा है, तो वहां पर नाम आता पंजाब हरियाणा का, लेकिन इनका एरिया कम है और एरिया ओवरऑल पूछा है तो इसलिए यहां पर हो जाएगा। जो टोटल फर्स्ट फेज में ग्रीन रिवॉल्यूशन कौन से स्टेट्स में इंप्लीमेंट हुआ था, पंजाब में, फिर हरियाणा में और वेस्टर्न यूपी में इंप्लीमेंट हुआ था। फिर धीरे धीरे पूरे यूपी में फैलते गया। यूपी बड़ा है इसलिए इसका आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश। बिहार में तो बिल्कुल गरीबी है, कम रहेगा। Punjab Haryana are good options, आपको कंफ्यूजन हो सकता था, बट यूपी के कंपैरिजन में बहुत छोटे स्टेट्स हैं और यूपी में काफी डेवलपमेंट हुआ है अभी। नेक्स्ट है, which of the following Indian president also served as a speaker of Lok Sabha? Fakhruddin Ali, Shankar Dayal, Zakir Hussain, Neelam Sanjiva Reddy. पता है तो ठीक है, वरना इस क्वेश्चन में आप कुछ भी नहीं कर सकते, बिल्कुल आइडिया नहीं है तो इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करके अपने सही क्वेश्चंस को रिस्क मत डालिएगा। आंसर नीलम संजीवा रेड्डी है। नेक्स्ट है Dhupgarh peak, again very easy question, जितने भी इंपॉर्टेंट रेंजेस हैं उनकी हाईएस्ट पीक्स पता होनी चाहिए। धूपगढ़ पीक किसकी है? सतपुरा की जो है हाईएस्ट पीक है। Which of the following is related to Brent index? Again very uh, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बार बार न्यूज में रहता है, ब्रेंट रिलेट रहता है। ये जो है ये यूके का क्रूड ऑयल है, यूके के आसपास जो नॉर्थ सी होती है वहां से जो तेल निकलता है उसे इस इंडेक्स में मेजर किया जाता है। लेस सोवर है, सोवर लेस है मतलब कि सल्फर कम होता है इसमें, पता होना चाहिए, नहीं पे पता होगा तो गोल्ड, फ्यूचर, शिपिंग, देखो ये सारे ऑप्शंस थोड़े से नॉन रेलेवेंट है। क्रूड ऑयल प्राइस और शिपिंग रेट इंडेक्स में आप कंफ्यूज हो सकते थे। गोल्ड का कुछ भी ऐसा फ्यूचर इंडेक्स होगा तो इससे नहीं नापा जाएगा ब्रेंट इंडेक्स से, कॉपर भी ब्रेंट से कोई रिलेटेड नहीं है। तो ए और डी में कंफ्यूजन हो सकता था यदि आपको थोड़ी सी नॉलेज है तो। अगेन एलिमिनेशन यूज करके आंसर कर सकते हो, कुछ स्पेसिफिक नहीं आता है तो छोड़ देना बेटर है। नेक्स्ट आता है which of the following nutrient is most useful for enhancing oil content in mustard crop? Again a very typical question, लेकिन क्या होता है इस क्वेश्चन को आप थोड़ा सा सोचोगे तो आंसर कर सकते हो। एक ऐसा मिनरल होना चाहिए, न्यूट्रिएंट्स में आप पढ़े होगे, एक होता है मैक्रो, दूसरा होता है माइक्रो। तो मैक्रो न्यूट्रिएंट के जो काम होते हैं वो बेसिकली ये जो आते हैं एन पी के, ये तीनों आते हैं, इनका सब कुछ अलग अलग काम होता है। अब तो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इसमें यदि आप देखोगे कोई भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स नहीं है। अब माइक्रो न्यूट्रिएंट्स में देखोगे सारे के सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं। इसमें जो रिक्वायरमेंट ऑफ जिंक और आयरन होता है कम होता है, कैल्शियम का ज्यादा होता है, सल्फर का ज्यादा होता है। सल्फर का सेलेक्टिव प्लांट्स में रिक्वायरमेंट ज्यादा होता है। तो आ, इस बेसिस में कैन यू आंसर इट? यदि थोड़ी सी नॉलेज होगी तो कर सकते हो, वरना एक्चुअली आप देखोगे तो आई हैव सीन दैट इस क्वेश्चन को मैक्सिमम लोगों ने, जब मैंने पूछा था एक क्लास में तो मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर किया था। आई डोंट नो क्या लॉजिक लगाया, बट इस क्वेश्चन को सही आंसर किया था। सल्फर, जिंक आयन काफी कम हो जाता है, कैल्शियम का जो होता है वो क्लोरोफिल बना, बेसिकली जो स्ट्रक्चर होता है उसको स्ट्रेंथन करने के लिए होता है, और जो क्लोरोफिल से रिलेटेड कुछ कुछ काम है वो उस तरीके से करता है। So this is the basic idea. Sulphur is the answer, पता चलता है, चलना चाहिए। नेक्स्ट है Da Vinci plus on Veritas, two new missions announced by NASA are related to. Again उस समय बहुत न्यूज में था, मैं देखता हूं इसको वी से, मैंने उसको ऐसा याद किया था उस समय वी वी तो यहाँ है वीनस। अभी के टाइम में ये ऐसा कोई मिशन न्यूज में नहीं है तो इसमें घबराइए मत, ये नहीं आएगा। नेक्स्ट आएगा in the preamble of the Indian constitution which justice is provided. Very easy question, ये आपसे डेफिनेटली बनना चाहिए। Justice, social, economic and political. ये पहली क्लास में ही अपन ने पॉलिटी की बात की थी, बार बार बात की है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं which of the following sultan appointed a special army to protect the boundaries of the empire. Delhi sultanate की क्लास रिसेंटली अपन ने की है, उसमें अपन ने देखा था एक जो थे वो क्या थे, अलाउद्दीन खिलजी। उन्होंने क्या किया था, उन्हें लगातार खतरा था, कौन, मंगोल्स आ जाएंगे, इसी वजह से उन्होंने अपनी आर्मी को बहुत ज्यादा स्ट्रेंथन कर दी थी। एक फोर्टिफाइड टाउन बनाया था सिरी का, ताकि यदि मंगोल्स आए तो जल्दी से उन्हें मोबिलाइज कर सके और बेसिकली किया जा सकते। फैक्चुअल क्वेश्चन है, आता है तो आपसे बनेगा, वरना इसमें आप कुछ भी दिमाग नहीं लगा सकते। नेक्स्ट आता है which of the following statement is not correct. Email, electronic mail सही है, वर्ल्ड वाइड वेब सही है, सीपीयू कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट गलत, central processing unit, ALU arithmetic logical unit, answer क्या होगा, सी होगा। नेक्स्ट अपन आते हैं in which of the following countries 99% of its total energy requirement is obtained by hydro power. अब देखो इसके जो ऑप्शंस हैं, ब्राजील कंपैरेटिवली लेस है, लेकिन न्यूजीलैंड, स्विट्जरलैंड, नॉर्वे जो हैं ये तीनों की तीनों रिन्यूएबल एनर्जी डोमिनेंट है, तो ये अच्छे ऑप्शंस देख के बनाए गए हैं, काफी टिपिकल क्वेश्चन है। अब इसमें जो है यदि आप देखोगे तो आंसर इसका है एक्चुअली नॉर्वे। नॉर्वे में बहुत ज्यादा जो है एक फीचर्स पाया जाता है, फियोर्ड्स, ग्लेशियर्स के थ्रू जो निकलती हैं, कटिंग्स होती हैं, उसमें आ, बहुत सारी नदियां निकलती हैं, इस वजह से यहाँ पर पॉसिबल है। आ, दोनों की दोनों न्यूजीलैंड और नॉर्वे में अच्छे खासा है, नॉर्वे लेकिन बहुत ज्यादा लीड कर रहा है। आज की डेट में यदि आप देखोगे तो यहाँ पर गैस प्रोडक्शन बहुत ज्यादा बढ़ गया है रशिया के एनेक्सेशन के, रशिया और यूक्रेन के वॉर के बाद, और soon Norway would become the richest country in the world in terms of triple P. ठीक है, तो ये बेसिक फैक्ट्स हैं, आई थिंक ये पता होना चाहिए मैक्सिमम केस में। नेक्स्ट आता है during the reign of which of the following sultan of Delhi Hindu gods and goddesses were worshipped in the royal palaces. Again this is a very difficult question, typical question है, नॉर्मली नहीं बनता है। तो आंसर क्या है, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, खिलजी के समय में नहीं हुआ था। नासिरुद्दीन मोहम्मद, नासिरुद्दीन खुसरो शाह, खुसरो शाह के समय में हुआ था। ये बेसिकली जो थे ये गियासुद्दीन तुगलक के रूल के पहले इनका रूल था, बहुत छोटे टाइम के लिए किए थे। जब भी अपन करते हैं नॉर्मल क्लास में इनको कवर भी नहीं कराते हैं, बट यदि आप घटना चक्र वगैरह में देखोगे तो इनका जिक्र मिल जाएगा। नेक्स्ट आता है with reference to the crop rotation which of the following statement is are correct. Deep rooted crops should be followed by the same type of crop. यानी कि अब देखो डीप रूटेड क्रॉप क्या होगा, यानी कि लंबी रूट वाला है तो लंबी रूट के बाद क्या होगा, ये पानी कहां से अब्जॉर्ब किया, ये डीप से अब्जॉर्ब कर लिया, तो अगला क्रॉप जो होना चाहिए वो शैलो होना चाहिए रूट वाला, ताकि ये यहीं से बेसिकली सारे न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब करे। तो ये जो है ये गलत हो गया। नेक्स्ट आता है legume must be followed by a non legume. Legume क्या करता है, नाइट्रोजन को ऐड करता है सॉइल में, तो नॉन लेग्यूम क्या करेगा, इसको अब्जॉर्ब करेगा। तो second statement is right, first is wrong, B would be the answer. Next आता है consider the following events and arrange them in the chronological order. फिर से देखो यही ऑर्डर आ गया। गदर पार्टी, गदर पार्टी का मुझे पता है, हम लोगों ने दो इंसिडेंट पढ़ा था जो वर्ल्ड वॉर के कारण गदर पार्टी का लीड हुआ। तो ये वर्ल्ड वॉर वन के थोड़ा पहले 1914 के थोड़ा पहले ये पार्टी सेटअप हुई थी, ये अपन ने देखा है, ठीक है, सैन फ्रांसिस्को में सेटअप हुई थी। नेक्स्ट आता है establishment of Servants of India Society by Gopal Krishna Gokhale. हालांकि ये मैंने आपको बताया था, ये याद रखिएगा, नहीं याद है तो कोई बात नहीं। Publication of Hicky Gazette, Hicky Gazette ये जो है ये फर्स्ट न्यूज़पेपर है इंडिया का, ये अपन ने देखा था। नेक्स्ट है establishment of Bengal Asiatic Society. अब देखो ये सारे इवेंट्स हैं। अब मुझे समझ में आ रहा है ये जो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी है ये तो क्या होगा कि बेसिकली जब बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म होने लगी उस समय ये फॉर्म की गई। और यदि मैं हिक्की गैजेट देखूं तो एक बात समझ में आ रही है कि थ्री न्यूज़पेपर पहले बनेगा, उसके बाद पहले नॉर्मल आइडियाज प्रोपोगेट होंगे, फिर जाके रिवॉल्यूशनरी आइडियाज होंगे। तो हर केस में वन के पहले, गदर पार्टी के बनने के पहले थर्ड आएगा। ये बात तो बहुत समझ में आ ही रही है। इसके अलावा वर्ल्ड वॉर वन जब हो रहा था उसके पहले ये सब जो है ये पार्टी सेटअप हुई थी, यानी कि थ्री के पहले, मतलब ये जो टू है, टू के पहले वन आएगा। ये दो मेरे को बहुत इजीली से इन इवेंट से पता चल जाता है। तो थ्री के पहले वन कहां पर आ रहा है, यहां पर आ रहा है और यहां पर आ रहा है। फोर्थ ऑप्शन इसका मिस आउट हो गया है। तो इस तरीके से आपको करना रहेगा। बेसिक आपको आइडिया समझ में आ गया। सो देखो अब मैं आपको बता देता हूं, ये सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी कब हुआ होगा, कांग्रेस के सेटअप होने के कुछ समय बाद हुआ होगा। तो अराउंड ये 1900 में भी 1905 के आसपास, 1906 के आसपास सेटअप हुआ होगा। उसी समय गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले डोमिनेंट थे। गदर पार्टी 1914 के आसपास सेटअप हुई होगी। पब्लिकेशन ऑफ हिक्की गैजेट ये तो बहुत पुराना है, 1800s तो 70s वगैरह में स्टैब्लिश हुआ होगा। और establishment of Bengal Asiatic Society ये कुछ समय बाद इसके सेटअप हुआ होगा। एशियाटिक सोसाइटी जब आइडिया चलता था ओरिएंटलिज्म यानी कि हिंदू समाज की स्टडी करना, उस जमाने में ये एशियाटिक सोसाइटी सेटअप की गई थी आ, सर विलियम जोन्स के द्वारा। तो सबसे पहले थ्री होना चाहिए, फिर फोर होना चाहिए, फिर नेक्स्ट होना चाहिए टू और फिर होना चाहिए वन। अगेन थोड़ा मोड़ा आइडिया से एग्जैक्ट डेट बिना पता किए अपन आंसर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है a farmer which has land holding between one to two hectare is known as. ये जो है less than one hectare, one hectare होता है 2.5 एकड़, तो ये वाला जो फार्मर है वो कहलाता है मार्जिनल फार्मर, और वन से टू हेक्टेयर का कहलाता है वो स्मॉल फार्मर। ध्यान रखिएगा इंडिया में 86% जो फार्मर हैं वो स्मॉल और मार्जिनल कैटेगरी में आते हैं। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन भी हो सकता है यदि पूछा जाए किसानों में तो इस तरीके का आ सकता है। Who publishes global climate risk index report? पता है तो ठीक है, वरना बहुत कॉम्प्लिकेटेड ऑप्शंस हैं। क्लाइमेट आया तो सारे देखो डब्ल्यू एम ओ, वर्ल्ड बैंक, सबका नाम आ रहा है। वर्ल्ड बैंक तो थोड़ा सा अनलाइकली है ये सब में करेगा, बट वर्ल्ड बैंक भी निकालता है। इसका आंसर है जर्मन वॉच। ठीक है, उसी समय रिपोर्ट आती है। ये जो नॉर्मल रिपोर्ट रहती है इसके जो टॉप थ्री, अ, प्लेसेस रहती है हमेशा जो रहती है ब्लैंक छोड़ दी जाती है, खाली छोड़ दी जाती है। फोर्थ से रेटिंग स्टार्ट करते हैं कि टॉप थ्री खाली छोड़ने का क्या रीजन है कि कोई भी कंट्री है जो इन्वायरमेंट के टर्म्स में परफेक्ट नहीं, अ, फिगर आउट करती है, तो इस तरीके से इसको कर सकते हो। नेक्स्ट अपन आते हैं which of the following statement is not correct. Human ear becomes most sensitive to 1000 hertz, maybe human eye becomes most sensitive for red colour, ये तो गलत है, मुझे पता है ह्यूमन आई सबसे ज्यादा ग्रीन के लिए सेंसिटिव होती है। इसी वजह से एक आप देखोगे आजकल जो पहले ब्लैक बोर्ड हुआ करते थे वो ग्रीन बोर्ड में कन्वर्ट हुए हैं, क्योंकि वो जो ग्रीन बोर्ड रहते हैं वो ज्यादा अटेंशन, अ, शॉर्ट डिस्टेंस के लिए अट्रैक्ट करते हैं, ज्यादा आई के लिए सूदिंग रहते हैं, इसीलिए ब्लैक बोर्ड रिप्लेस हुए हैं ग्रीन बोर्ड से। तो ये तो मुझे पता है ये गलत हो गया। परसिस्टेंस ऑफ हियरिंग इतने सेकंड के लिए, परसिस्टेंट ऑफ विजन इतने सेकंड के लिए, I am not sure with the data, I am very bad with the data. तो सी और डी में से परसिस्टेंस तो होता है मुझे पता है, लेकिन मुझे पता है बी गलत है, तो आंसर क्या हो गया B. Human ear becomes most sensitive. Again देखो ए सी डी में आई एम नॉट कॉन्फिडेंट, लेकिन मुझे डेफिनेटली पता है कि बी तो है गलत है। इस तरीके से मैं अटेम्प्ट कर सकता हूं। तो मेरा कहने का मतलब यह है, बहुत बार ऐसा होता है जब अपन को आंसर, आ, सारे ऑप्शंस के बारे में नहीं पता रहता है, बट अपन आंसर निकाल सकते हैं। अपन को एग्जाम जब देना है तो we have to stay calm, compose रहकर एग्जाम के एक एक ऑप्शंस को एनालाइज करना है, क्योंकि कई ऑप्शंस में जैसे मैंने आपको बताया हमें जब बिल्कुल भी नॉलेज नहीं रहती है किसी क्वेश्चन को, उसको भी हम पढ़ के थोड़ा सा सोच के आंसर निकाल सकते हैं, और time will not be an issue, time बहुत रहेगा यदि आप पूरा का पूरा करो तो। नेक्स्ट अपन आते हैं the largest source of national income in India, service, agriculture, industrial, trade. ये तो भैया सबको पता है, सर्विस सेक्टर है सबसे बड़ा एरिया है इंडिया की, जो इकोनॉमी है सबसे बड़ी किससे है, एग्रीकल्चर से। नॉर्मली जो सेक्टर जाता है मैन्युफैक्चरिंग की तरफ जाता है, मैन्युफैक्चरिंग से जाता है सर्विस, तो इंडिया का मैन्युफैक्चरिंग छोड़ के डायरेक्ट सर्विस सेक्टर में जंप कर गया है, तो इंडिया की इकोनॉमी सर्विस डोमिनेटेड है।
नेक्स्ट आते हैं match the list one and two को मैच करना है सॉइल को कौन से स्टेट के साथ। कौन कौन सी सॉइल है? डेजर्ट। अब मैं जैसे ही डेजर्ट देखा दिमाग में क्या आएगा? राजस्थान। राजस्थान है क्या? तो सही है। तो मैं देखता हूं क्या डेजर्ट कहीं पर, डेजर्ट यानी कि डी, डी में वन दिया है तो टू या फोर होगा, वन या थ्री तो नहीं होगा, ये बात बहुत ही क्लियर हो गई। उसके बाद वापस से देखता हूं ब्लैक, ब्लैक सॉइल तो अपन ने बहुत बार पढ़ा है, वॉल्केनो के नाम से, जो बसाल्ट वॉल्केनो है उसी के नाम से बना है, तो जो पूरा का पूरा जो डेक्कन एरिया है इससे बनता है, यानी कि महाराष्ट्र प्लेट्यू। तो बी का जो आंसर होगा वो आएगा थ्री। तो बी का जो आंसर है three, so this would be the answer. पूरा पढ़े बिना ही हम लोगों ने आंसर निकाल लिया। इसी तरीके से आपको एलिमिनेशन स्ट्रैटेजी यूज करना है एंड ट्रस्ट मी, आप ध्यान से पढ़िएगा ऑप्शन, दिमाग का यूज करिएगा, शांति से आ, सोच के आंसर करिएगा। सब लोगों के पास काफी नॉलेज है, जो बेटर एनालाइज करेगा वो इस एग्जाम को कॉन्कर करेगा। Thank you and have a great day.